Hi there, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे restaurant style dry chilli chicken. इस chilli chicken की रेसिपी में मैं आपको सिखाऊंगी सेमी ड्राई chilli chicken कैसे बनाते हैं और इसे आप एज ए स्टार्टर भी खा सकते हो और as a main course. So let's start. यहाँ पे मैंने लिया है 400 ग्राम्स चिकन। इसे हम मैरिनेट करेंगे। इसमें हम मिला लेंगे 1 tablespoon of ginger garlic paste and 1 teaspoon of soya sauce, 1 teaspoon red chilli sauce, 1 teaspoon green chilli sauce, एक अंडा, नमक स्वादानुसार, 1 tablespoon of cornflour, 3 tablespoons of maida, all purpose flour. इसे हमें अच्छे से मिलाना है। मैं पेपर डालना भूल गई थी तो मैं इस पॉइंट पे 1 टीस्पून ऑफ पेपर मिला के इसको अच्छे से मिला के इसको 10 मिनट के लिए मैरिनेट करूँगी। 10 मिनट हो गए हमारे चिकन को मैरिनेट होते हुए। अभी हम चिकन को डीप फ्राई करेंगे। हम एक एक पीस करके तेल में डाल देंगे और इसे डीप फ्राई करेंगे। हमें चिकन को गोल्डन ब्राउन होने तक तलना है। जैसे ही चिकन गोल्डन ब्राउन हो जाए हम इसे तेल से निकाल देंगे। हमने सारा चिकन को फ्राई करके रख दिया है। एक दूसरे पैन में हमने 2 टेबलस्पून तेल लिया है। इसमें अभी हम हमारे जूलियन कट किए हुए अदरक, लहसुन और मिर्चियों को डाल देंगे और इसे 1 मिनट तक सौते कर लेंगे। सौते करते हुए 1 मिनट हुआ है। अब हम मिला लेंगे इसमें हमारा स्प्रिंग अनियन और कैप्सिकम, जिसको हमने क्यूब्स में कट किया है। 2 मिनट सौते करने के बाद हम इसमें मिला लेंगे 1 टीस्पून ऑफ Soya Sauce. इसे अच्छे से मिलाना है। अभी इसमें मिलाएंगे 1 teaspoon of red chilli sauce. इसे फिर से अच्छे से मिलाएंगे हम। अभी इसमें हम मिला लेंगे हमारा फ्राई किया हुआ चिकन। चिकन मिलाने के बाद अच्छे से हमें मिलाना है इसको।
यहाँ पे मैंने लिया है 1 टीस्पून विनेगर। विनेगर डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिलाएंगे फिर से। यहाँ पे मैंने आधे कप से भी कम पानी में 1 टेबलस्पून ऑफ कॉर्नफ्लावर मिला लिया है और इसको हम चिकन में ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से स्टर करना है हमें। इसको 1 मिनट तक अच्छे से मिलाने के बाद मैंने 1 टेबलस्पून ऑफ टमाटो केचप मिला लिया इसमें। इसको अच्छे से मिलाएंगे हम। इसे अच्छे से मिलाने के बाद मुझे इस पॉइंट पे हमारा मिक्सचर ड्राई लग रहा था तो मैंने आधा कप से भी कम पानी इसमें मिला लिया है। हमें अच्छे से स्टर करना है इसे। इस पॉइंट पे मुझे नमक थोड़ा कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा नमक और यहाँ पे half a teaspoon of pepper powder मिला लिया है। इसे अच्छे से मिलाएंगे हम फिर से। यहाँ पे 1 टेबलस्पून ऑफ केचप मैंने और डाल दिया है इसमें। इसे अच्छे से मिलाना है केचप डालने के बाद। Half a teaspoon chicken powder को मिला लिया है इसमें मैंने। इसको अगर आपके पास चिकन पाउडर नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। अभी हमारा डिश रेडी हुआ है। फ्लेम बंद कर देंगे और इसे डिश आउट करेंगे। इसको एक अच्छे से सर्विंग डिश में निकाल के इसको स्प्रिंग अनियंस के साथ गार्निश करेंगे और ये सर्व करने के लिए तैयार है।